पिछले बहुत दिनों से बहुत ज्यादा कॉमेंट्स मिल रहा है यह को स्मार्ट फोन गेमर्स या पीसी गेमर्स दोनों का पूरा खयाल रखा गया इस यहां पर कुछ ऐसा बॉक्स मिल जाते हमारे को सुन्दर सबन रखा है यहां पर बात करेते हैं बारे में बारे में बारे में अच्छी खासी इसकी यहां पर कॉस्मार्ट की ब्रैंडिंग है तो पॉली कार्मेंट में प्लास्टिक की कॉलिटी बढ़ी है और उपर से यह वाला है यह हमारे को मेटल का मिलता है और अंदर की तरफ हमारा कुशन है जो आटमेटिक एडेस्टिबल वाला है जिस टाइप के सर के उपर र कर सकते हो और यहां पर आटियो म्यूट अंदर चैंग और रोलर भी मिल जाता है और लाइट का बटन में इसके उपर दिखा रहा था इसके अंदर और एक आघपके जो जो हम इसके कंट्रोलर पर यहां पर कनेक्ट कर सकते हैं यहां पर वायर को कनेक्ट करने के बाद टोटल 2.1 मीटर की लेंट हो जाती है इतनी हो जाएगी अब देख लो आप अब अपने PC laptop कंसोल से कितनी दूर बैट होगे वह आप डिसाइड करो और इस हेड़फोन का सबसे बड़ा हाइलाइट है इसकी कनेक्टिविटी यह 3.5mm jack से कनेक्ट हो जाता है तो उसमें चाहिए आपको अपने PC से कनेक्ट करना हो 3.5mm jack वाले phone से कनेक्ट करना हो या अगर आपके पास Xbox या PS5 gaming console है उसके controller में directly connect कर सकते हो फिर उसके बाद Type A connectivity मिलते हैं जिसके अंदर आपका PC laptop इंकलूड हो गया और Type C to Type C से भी चल जाता है Type C to Type C के वाल इसके box में नहीं है लेकिन उसके through मेने connect करके देखा मेरे पास S23 Ultra उस पर भी चल गया था डिरेकली laptop के Type C port में चल रहा था और अगर Type A की बात करें तो directly PS5 से आप Type A port में भी connect कर सकते हो 2.1 meter है अच्छी खासी दूरी मन जाएगी और Type A के through connect करने के बाद 3D audio का support PS5 पे मिलता है और यह smartphone का mic test है ऐसी सामने वाले को अवास हो नहीं देगी जो आप gaming कर रहे होंगा अपने PC पे अपने phone पे हेलो चैक 123 कैसे लेगी माइक की कॉलिटी वह आप मेरे को comment section में बता हो उससे मारा algorithm बढ़ेगा लाइक शेर सब्सक्राइब सब आपको बता है ठीक है तो उसमें यह काम आ सकता है उसके लावा environment effects है जिसके अंदर concert hall, bathroom, underwater बहुत सार एफेक्ट मिलते हैं आपर living room अगर पार्किंग लोड डिफरेंट आवास के मजे लेने हो तो उसमें काम आ जाता है उसके लावा 7.1 virtual surround sound वाला scene मिलता है जिसके अंदर यह surround sound वाला effect बना जैता माइक की volume आप control कर सकते हो, उसके लावा sample rate आप change कर सकते हो, then यहाँ पे sing effects वाला option मिलता है जिसमें microphone में echo add करने हो, या magic voice add करने हो, यह मैं पहले वाली वीडियो में दिखा चुका हूँ, अलग-अलग voice effect आप create कर सकते हो, इसके mic पे, and noise reduction का option मिलता है, noise आप यहाँ से reduce कर सक और जिस पार का तो मैं इंतजार है, वो है gaming experience, मैंने इस headphone को PC, smartphone, console, सब जगा try करके देखा, सबसे पहले phone experience आपको बदाता हूँ, type C, through S23 Ultra पे मैंने connect किया, phone के अंदर loudness थी उतनी जादा नहीं थी, जीतनी मेरे को PC मिल रही थी, लेकिन gaming के अंदर मेरे कोई दिक्कत नहीं ह और यहां पर highs अच्छे है, यानि कि footsteps आपको सुनने हो, e-sports आप खेलते हो तो इस headphone में कोई दिक्कत नहीं होगी, अवाज बिल्कुल सही मिलती है, और जो tuning NS headphone की हो बिल्कुल gaming के साब से है, और wired headphone है, तो latency का तो obviously कोई चक्क कर नहीं है, और उसके माद हमने PC पे खेला, Valorant मेरे को उसमें भी कोई दिक्कत नहीं होगी, और PC योग पर output थोड़ा better मिला, sound मेरे को loud मिली, और दिक्कत PC पे भी कोई नहीं, और यहां पर अगर आपको console पर gaming करनी हो, तो 3.5mm jack वाल option मिलता है, और type A वाल option मिलता है, तो जिस type का console होगा आप उस पर खेल सकते हो, और यहा आपके लिए नहीं है, इसकी जो बेस है, वो smooth type की बेस है, एकदम punchy type का बेस नहीं है, और loudness भी ऐसी है, कि आपने कान पे headphone लगा, तो आसपास के अवाज नहीं हैगी, बट वो ऐस सच loud feel नहीं होती, कि बजरा कान में कुछ, वो वाली feeling इसमें मिलेगी, इसकी tuning जो है, वो gaming प्रोटियस headphones का, और ये 1800 पे नहीं लांच करें है, and 1800 के साब से कर आप गेमिंग एडफोन डून रहो, for different platforms, console आपके पास है, phone आपके पास है, PC आपके पास, ये सब जगा चल जाता है, mic की quality आपने सुन ली, and while looks obviously तगड़े है, और जो इसका key highlight है, वो ऐसका weight, ऐसा बड़ा headphone है, gaming on look के साथ, तब भी under 300 grams का headphone है, तो इस price point पे gaming के साब से कोई दिख कर नहीं है, लेकिन अगर आप एक तड़कते, music lover हो, और आप music के लिए भी सोच रोगी, ये वाला headphone, तो ये आपको थोड़ा बहुत disappoint कर सकता है, वो loudness, वो bass, वो thump, वो सब इसके अंदर missing है, normal गाने कर दो कर दो एक एक, कर दो